चेहरे पर ग्लो हो तो कितना अच्छा लगता है ना? और वही ग्लो अगर पिंक हो तो बात ही कुछ और हो जाती है। तो अगर ऐसे ही ग्लो चाहते हो पिंकिश ग्लो तो सिंपल सी रेमेडी आपको बताऊँगी, ये क्रीम लगा लो और फिर देखिएगा कितना अच्छा ग्लो आएगा, गुलाबी निखरा हुआ। तो सिंपली आपने इसके लिए लेना है रोज़ पेटल्स, यानी कि गुलाब की पत्तियाँ। फ्रेश गुलाब ही आपने लेना है। तो यहाँ पे मैंने पेटल्स को अलग कर लिया है, चार पाँच गुलाब लिए थे मैंने। ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं गुलाब, आसपास से अरेंज कर लीजिए, नहीं तो फूल वाले से ले आइएगा, आराम से मिल जाती है। तो आपने ये लेना है, पहले अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए ताकि जितनी भी डस्ट है ना, जितनी भी डस्ट है, धूल मिट्टी है, सारी रिमूव हो जाए। तो एक दो बार अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए अगर ज़्यादा गंदी है तो। तो मैंने यहाँ पे एक से दो बार अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब आपने इसको एक मिक्सी जार में डालना है। तो यहाँ पे मैं मिक्सी जार में डाल देती हूँ और इसको ग्राइंड कर लेना है। अच्छी तरह से फाइन ग्राइंड कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि हाँ ये ग्राइंड नहीं हो रहा तो थोड़ा सा रोज़ वाटर डाल दीजिए और अच्छी तरह से फाइन ग्राइंड कर लीजिए। अब आपने इसको अच्छी तरह से स्टेन कर लेना है, छान लेना है, जितने भी मोटे पार्टिकल्स हैं निकाल दीजिए। दोनों को अलग अलग सेपरेट कर लीजिए। अब ये जो बचा हुआ है ना मोटे पार्टिकल्स, इसको आप एज अ स्क्रब भी इस्तेमाल कर सकते हो या फेस पैक में डाल के इस्तेमाल कर सकते हो। अब जितना क्रीम बनाना है ना आपने, चार से पाँच चम्मच रोज़ वाटर के लेने हैं जो हमने रेडी किया था। इसमें आपने दो चम्मच डालना है एलोवेरा जेल। अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। अगर आपको थोड़ा लिक्विड लगे तो एलोवेरा जेल और ऐड कर दीजिएगा, जिससे कि इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी हो जाएगी, ठीक क्रीम फॉर्म में आ जाएगा। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब आपने इसमें डालना है विटामिन ई का कैप्सूल। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो एक कैप्सूल डालिएगा या स्किप कर दीजिएगा, नेक्स्ट चीज़ डालिएगा। अगर नहीं है तो एक से दो विटामिन ई का डाल दीजिएगा। अब आपने इसमें रोज़ एसेंशियल ऑयल डालना है और लेवेंडर एसेंशियल ऑयल डालना है। दो से चार बूंद दोनों की मैंने डाल दी है, ये ऑप्शनल है, आपके पास है कोई एक है तो वो भी डाल सकते हो। अब आपने यहाँ पे वन टीस्पून डालना है बादाम ऑयल। अगर आपकी स्किन ऑयली है जैसे मैंने पहले बताया तो स्किप कर दीजिएगा। अब अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए, फ्लफी पेस्ट बन जाएगा। जब ये क्रीम बन करके रेडी हो जाए तो आपने उसको एक एयर टाइट कंटेनर में डाल देना है। गर्मियों में इसको फ्रिज में रखिए, सर्दियों में बाहर स्टोर कर सकते हो। और ये क्रीम आपकी एक से दो महीने तक आराम से चल जाएगी। बहुत ही अच्छी तरह से ये निखार आता है आपकी स्किन पे जितनी भी फाइन लाइंस है, झुर्रियाँ हैं, झाइयों की मिलाजमा की प्रॉब्लम है या फिर आपके स्किन पे वाइट स्पॉट्स, ब्लैक स्पॉट्स हो गए हैं तो ऑल इन वन वे से काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करता है और स्किन टाइट करता है, फाइन लाइंस दूर करता है, साथ ही साथ ग्लो लेकर आता है, गुलाबी निखरा हुआ पिंक ग्लो आता है। बहुत ही अच्छी तरह से ये वर्क करता है। तो इस्तेमाल कीजिएगा, रात को सोते हुए एज अ नाइट क्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हो और वैसे आप इसको नॉर्मली दिन में भी इस्तेमाल कर सकते हो, कहीं भी जाने से पहले एज अ सीरम भी लगा सकते हो। बहुत ही लाजवाब है। ये स्किन को नरिश रखता है, सॉफ्ट बना के रखता है। तो इस तरह से आप इस्तेमाल कीजिए, डे नाइट कभी भी इस्तेमाल कर सकते हो। बेस्ट रिजल्ट के लिए आप दिन में दो बार इसको इस्तेमाल कीजिए।
और हाँ जी दोस्तों, जो रोज़ वाटर थोड़ा आपका बच गया है उसको आप as a rose water, as a toner लगा सकते हो, बालों में भी लगा सकते हो, स्किन पे भी लगा सकते हो। बेस्ट रिजल्ट आता है। फ्रिज में रख दीजिए, जब भी अगर आपको थकावट लगे देन लगा लीजिए, बहुत ही अच्छी तरह से ये वर्क करता है। आप हैरान हो जाओगे कि इतना अच्छा रिजल्ट आपकी घर में बनाई हुई क्रीम से आता है। जी हाँ, बाहर की महंगी महंगी क्रीम लेने से अच्छा है आप घर पे अपनी ये क्रीम बनाइए, काफ़ी असरदार है, काफ़ी अच्छे रिजल्ट रहते हैं और सस्ते में बन भी जाती है। तो है ना कितनी अच्छी चीज़। तो इस तरह से इस्तेमाल कीजिए, अपना फीडबैक मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नई अच्छी और इफेक्टिव रेमेडी के साथ। In take care and thanks so much guys for watching this video. Bye bye.